नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मौसम विभाग ने Rajasthan में अगले दो दिनों के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी कर दिया है। मौसम विभाग की माने तो Rajasthan के कई इलाकों में अच्छी बरसात की संभावना जताई जा रही है अगले 48 घंटों में। मौसम विभाग ने मानसून को लेकर भी नई जानकारी अपडेट की है। आपको बता दें, मौसम विभाग का कहना है कि वायु तूफान से मानसून की जो चाल है वो धीमी हो गई थी, लेकिन अब वायु चक्रवात तूफान का असर बिल्कुल ख़त्म हो चुका है और मानसून 60 से 80 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से Rajasthan और Gujarat की ओर बढ़ रहा है। ऐसे में उम्मीद जताई जा रही है कि 2 जुलाई से पहले मानसून Rajasthan में दस्तक दे देगा। अनुमान है कि Rajasthan में मानसून पहुंचने से पहले यानी कि अगले 48 घंटों के दौरान कई जगह भारी बरसात होने की संभावनाएं मौसम विभाग जताई है। आपको बता दें, मौसम विभाग के अनुसार अरब सागर में दक्षिणी पश्चिमी नम हवा का सर्कुलेशन बना हुआ है। इसके कारण मानसून ने रफ्तार पकड़ ली है और ये जो रफ्तार है अभी फ़िलहाल 80 किलोमीटर की रफ्तार बताई जा रही है। अगर मानसून की रफ्तार यही रही तो एक या दो जुलाई से पहले ही मानसून की बरसात समूचे Rajasthan को भिगो देगी, लेकिन उससे पहले अगले 48 घंटों में प्री मानसून से भारी बरसात व तेज आंधी चल सकती है। आपको बता दें, मध्य भारत में मानसून ने दस्तक दे दी है। इससे उम्मीद लगाई जा रही है कि अगले 48 घंटों में Rajasthan में भी कई इलाकों में भारी बरसात होने की संभावना बनी हुई है। Rajasthan समेत पूरे देश विदेश की खबरें सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।